है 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 लो दोस्तो इस वीडियो में हम देखेंगे बी ASTC 1st 2nd year का सामझिक विज्यान का पेपर सामझिक विज्ञान सिक्संड सब्जिक्ट का पुरा नहां हमें साथ नमर का यह पेपर होता है और अगर आपको फर्सट यह और सेगन डिर के पेपर देखने तो यहां कलियान सीर्वी YouTube चैनल पर प्ले लिस्ट में चाहिए और प्ले लिस्ट में जाने के बाद आपको यहां पर DLA 1st Year Paper 2018 के सारे पेपर मिल जाएंगे और यहां पर आपको DLA 2nd Year 2018 के सारे पेपर मिल जाएंगे जो 2018 के पेपर है तो अब हम देखते हैं सामाजिक विग्यान का पेपर किस परकार रहा 2018 का तो यहां पर आप इंट्रक्शन पढ़ सकते हो उसके बाद पहला कोस्चन है समाज में परिवर्थन होता है तो इसका राइट आपसोर है आंत्रिक परिस्तीतियों से और बाहे परिस्तीतियों से परिवर्थन होता है दूसरा है इमाईल दुर्खिम के अनुसार समाज है लोगों का रहने का तरीका तीसरा सवाल है सामजीक विग्यान के अध्यान से बच्चों में विकास होता है वैग्यानिक सोच का इतियास लेखन के लिए मौलिक साक्सिय है वो है अभिलेक बवन मुद्रा है उप्रोक सभी राइडांस हो रहे है फिर अगला कोस्चन है दो नमर का बहुत ही अच्छा विदी की दो हनिया बताईए क्या हनिये भासण विदी की सिक्षण में वो बता लिए साथ वा कोस्चन है काल मार्क्स का संक्सिप्त परिचाई दीजिए आटवा कोश्चन है नई सिक्सन नीति की दो सिफारी से बताईए ये भी दो नमबर का कोश्चन है नौवा कोश्चन है सेक्स वो जेंडर में क्या बिन्नता है दोनों में अंतर समझाना है दो नमबर का कोश्चन है राश्ट्य इतियास सिक्षन के दो लाव बताएं राश्टी इतियास क्यों बढ़ाया जाता है इसके क्या लाव है बताने वह भी दो हम दो नमबर और गयाद को सकता है क्या समाज का वैग्यानिक अधियन हो सकता है इसप्स्ट करें तो यह सप्स्ट कण US तीन सोलवा कोश्चंट यह कि विद्यालयों में समाजिक विज्यान क्यों बढ़ा है जाता है इस पर अपने विचार लिखने तीन नमर आपको मिल जाएंगे सतरवा कॉष्चन है क्या आज भी जाती आदारी परमतराय व्यवसायों करना आवसेग है अपने विचार प्रकट कीजिए मलब जाती आदारी व्यवसाय जो थे वो आज भी क्या आवसेग है इसपें अपने विचार लिखने तो बिल्कुल एजी सवाल है, तीन नमबर आपको फ्री में मिल जाएंगे, इस सवाल के बस आपको एक आदा परिग्राफ लिगना है, आदे पेज का, फिर अठारवा कोस्चन है, इस्थान्य इतियास का चैतर किसे कहते हैं, इस पस्ट करें, इस्थान्य इतियास का चैतर बताना तीन नमबर का कोस्चन है, सुनामी किसे कहते हैं, इसके परवाव बताईगे, सुनामी का अर्थ बताना है, और इसके परवाव बताना है, तीन नमबर मिल जाएंगे, फिर आगे के कोस्चन जो सारे, पांच नमबर के हैं, पांच कोस्चन है, पांच नमबर के, आपनी दोनों में जो कोई भी कीजिए फिर 21 है सिक्षण प्रकिरिया में साह्यक सामगरी किसे कहते हैं इसका उप्योग किस प्रकार किया जाता है पांच नबर का अथवा में इसके साथ है टिपनी लिकनिये सुक्षण पर और सिक्षण कॉसल बे फिर 22 को सिच्छन है जेंडर किसे कह जेंडर सम्मन्दी समाजिक अनुगों लिखिये